सो गाइस, आज मैं आपको बताऊंगा Oppo reno 6 mobile में developer option कैसे इनेबल करें। तो इसके लिए जो है आपको अपने मोबाइल में सेटिंग्स एप्लीकेशन ओपन करना है और then यहाँ पर आपको स्क्रॉल डाउन करना है। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा अबाउट डिवाइस का, तो सिंपल इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा वर्जन का, तो इस पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा बिल्ड नंबर का, इस पर आपको कई बार टैप करना है। तो यहाँ पर आप टैप करेंगे, नीचे एक मैसेज शो हो जाएगा कि आपके मोबाइल में जो है developer option enable हो चुका है। तो जब तक इनेबल नहीं होता है आपको यहाँ पर 4 से 5 बार टैप करना है बिल्ड नंबर पर और आपके मोबाइल में जो है developer option enable हो जाएगा। अगर यहाँ पर जो बिल्ड नंबर वर्जन का जो ऑप्शन है आपके मोबाइल में नहीं मिलता है तो सिंपल यहाँ से आप बैक आएंगे, यहाँ पर जो है ऊपर आपको सर्च का बटन मिल जाएगा, यहाँ पर आप डायरेक्ट जो है सर्च कर सकते हैं बिल्ड नंबर, यहाँ पर भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा। तो अब बात करते हैं developer option को आप कैसे ढूंढेंगे। डेवलपर जो ऑप्शन है वह इनेबल हो चुका है, तो इसके लिए आपको यहाँ पर फिर से सेटिंग्स ओपन करना है। Then यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सिस्टम सेटिंग का। पहले जो है एडिशनल सेटिंग के नाम से था, मोबाइल मैंने अपडेट किया है या सेटिंग चेंज हो चुका है, तो इस पर आपको क्लिक करना है। Then यहाँ पर आप स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा developer option का, यहाँ पर आप सबसे नीचे देख सकते हैं। तो इस प्रकार से जो है आप अपने Oppo reno 6 के मोबाइल में developer option enable कर सकते हैं। तो इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में।